Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
नमस्कार, मैं हूं अमरीश देवगन और आप देख रहे हैं आर पार। ठीक एक हफ्ते पहले तिरंगा यात्रा लेकर निकले चंदन को कासगंज में उनकी हत्या कर दी जाती है और हत्या का मुख्य आरोपी सलीम गिरफ्तार हो चुका है। लेकिन आज बड़ा सवाल उन नेताओं पर खड़ा हो गया है जो चंदन की मौत पर अपनी एक तरफा सियासत चमकाने में जुटे हैं। समाजवादी पार्टी के सांसद रामगोपाल यादव ने संसद के भीतर खुलकर यह दावा कर दिया कि चंदन की हत्या करने वाला गैर मुसलमान था। आखिर किस आधार पर इतना बड़ा दावा किया गया है? क्या समाजवादी पार्टी ने एसआईटी से भी बड़ी कोई जांच एजेंसी बना रखी है या फिर गैर मुसलमान कातिल का मुद्दा सिर्फ तुष्टिकरण के लिए उठाया गया है? क्योंकि जिस उत्तर प्रदेश में यह हत्या हुई वहां 20% मुसलमान है, तो क्या सिर्फ मुसलमानों को खुश करने के लिए एक तरफा बयान दिया गया संसद के अंदर? आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, कासगंज पर सांप्रदायिक सियासत क्यों? आखिर कैसे फैसला हो जाता है इस देश के अंदर कि हत्या गैर मुसलमान ने कर दी है? यह कैसे फैसला हो जाता है?
कासगंज में चंदन की मौत के बाद आज अचानक नया मोड़ आ गया। चंदन के पिता ने आरोप लगाया कि उन्हें धमकी दी जा रही है। हालांकि पुलिस ने धमकी की बात से इनकार कर दिया।
एक मीडिया चैनल है, वहाँ से किसी उनके व्यक्ति के द्वारा ये न्यूज़ चलाई गई है और उसमें उनके द्वारा ऑफिशियल वर्जन हमारा कोई नहीं दिया गया है। साथ ही मैं उसके खिलाफ लिखित रिपोर्ट भी भेज रहा हूँ, जिससे कि भविष्य में ऐसी घटना दोबारा न हो।
लेकिन पुलिस का बयान आने से पहले चंदन के पिता ने क्या कहा था, आपको वो सुनवाते हैं।
मोटरसाइकिल पे से गुजरते हुए ये कहते हुए गए हैं कि बताएं हमसे दुश्मनी बहुत महंगी पड़ेगी। मैंने उनको सही तरह से देख भी नहीं पाया, सिर्फ सुन पाया मैं।
लेकिन बड़ा सवाल है कि क्या कोई कासगंज और चंदन के गुनहगारों को ऑक्सीजन दे रहा है? क्योंकि चंदन की हत्या पर आज संसद में भी संग्राम छिड़ गया।
तो पागल हो गया। No, no, wait, wait, let me do with this.
और हैरानी की बात है कि ना जाने किस जांच के आधार पर समाजवादी पार्टी के नेता संसद से लेकर सड़क तक ये दावा कर रहे हैं कि चंदन के हत्यारे गैर मुसलमान हैं।
कासगंज में माइनॉरिटी के लोगों के साथ जो ज्यादती हो रही है, लोगों के दरवाजों को तोड़कर उन पर हमले किए जा रहे हैं, गिरफ्तार किए जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं। सारा देश जानता है कि जिस व्यक्ति की हत्या हुई है उसको हत्या करने वाला नॉन मुस्लिम है।
बहुसंख्यक वर्ग के बच्चों और बच्चियों को नौकरी देते हैं।
उससे देश बच जाएगा। क्योंकि क्यों नौकरी नहीं है उनके पास, काम नहीं है, रोजगार नहीं है, इसलिए वो अपनी साइकिल पर, मोटरसाइकिल पर भगवा लगाकर मोहल्लों में घुस रहे हैं। आठ दस बजे घर में घुसेंगे तो इतने थके हुए होंगे कि फिर उन्हें ये सब उपद्रव करने का मौका ही नहीं मिलेगा।
इस तरह की जब कभी भी कोई घटना होती है तो उसका अगर हम सियासी लाभ लेने की कोशिश करेंगे तो निश्चित तौर से उन ताकतों को ताकत मिलेगी जो ताकतें की समाज के माहौल को ख़राब करने की कोशिश करती हैं।
हत्या से ठीक पहले ये चंदन की आखिरी तस्वीरें हैं, जिसमें वो कई युवाओं के साथ हाथ में तिरंगा लहराते हुए नजर आ रहा है। युवाओं की भीड़ में बुलेट चलाता हुआ चंदन सबसे आगे नजर आ रहा है, लेकिन कुछ देर के बाद ही चंदन की हत्या कर दी गई। उत्तर प्रदेश पुलिस की एसआईटी इस पूरे मामले की जांच कर रही है। हत्या का मुख्य आरोपी सलीम गिरफ्तार हो चुका है, लेकिन नेताओं की सियासत थमने का नाम नहीं ले रही। तो आज इसी मुद्दे पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, कासगंज पर सांप्रदायिक सियासत क्यों?
और अब विश्लेषण, वोट के लिए एक तरफा सोच का विश्लेषण। शांत कासगंज को फिर सुलगा रही है ये सांप्रदायिक और तुष्टिकरण की सियासत। जांच जारी है, लेकिन सपा का दावा कातिल गैर मुसलमान है। चंदन की मौत पर सियासत चमकाने की भरपूर कोशिश की जा रही है। जनाब, जाति धर्म के नाम पर तय होगी क्या मौत पर संवेदना? क्या हम जाति और धर्म के आधार पर तय करेंगे कि किसको कितनी संवेदना देनी है? मैं सीधा रुख करता हूं अपने पैनल का। मेरे साथ आज की इस डिबेट के अंदर डॉक्टर sambit patra जुड़ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता abu aazmi जुड़ रहे हैं, नेता समाजवादी पार्टी के सुधीन भदौरिया है मेरे साथ, बहुजन समाज पार्टी के इस डिबेट के अंदर मेरे साथ abu aazmi भी है, नेता समाजवादी पार्टी के, अपना व्यू पॉइंट शेयर करने के लिए। सैयद रिजवान अहमद है, पेशे से वकील है, इस्लामिक स्कॉलर है, और साथ ही मकसूद अल हसन कासमी है, चेयरमैन इमाम काउंसिल के। आप तमाम लोगों का स्वागत है इस डिबेट के अंदर। और इस डिबेट को मैं abu aazmi साहब आपसे ओपन करता हूं और दो टूक पूछता हूं आपसे। सर, आखिरकार कौन सी जांच एजेंसी समाजवादी पार्टी के पास है जिसके बिहाफ पर वो इस निर्णय पे पहुंच गई कि ये हत्या किसी गैर मुसलमान ने करी है? यानी डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप कह रहे हैं मुसलमान ने तो करी नहीं है, ये हत्या तो लगता है हिंदू नहीं कर दी है। किस ऐसे निष्कर्ष पर आप कैसे पहुंच गए?
इसलिए पहुंच गए कि कासगंज में मुसलमान झंडा फहराने के लिए तैयारी कर रहा था। मुसलमान झगड़ा करने की तैयारी नहीं कर रहा था। कुछ लोग हाथों में तिरंगा झंडा और एक हाथ में भगवा झंडा, भगवा झंडे के साथ क्या जरूरी था और वहां आना और हाथों में हथियार रखना, आज दिख रहा है सब सोशल मीडिया में आ रहा है चारों तरफ, कोई उसको झुटला नहीं सकता।
मेरे पास शॉर्ट्स है, मेरे पास भी शॉर्ट्स है, उसमें दिखेगा आपको कौन सा झंडा है वो।
और आकर वहां गुंडागर्दी करना और नारा लगाना कि हिंदुस्तान में रहना है तो वंदे मातरम पढ़ना होगा।
सुनिए सुनिए, झंडे के साथ साथ भगवा झंडा भी है और भगवा झंडा हर जगह लाल रुमाल बांध के गले में सर पर बांध कर तलवार लेकर इस तरह की हरकतें जो लोग करते हैं वो वही लोग, उन लोगों ने ये काम किया होगा।
सर
मैं कह रहा हूं कि जब वहां पर वो लोग तैयारी कर रहे थे, आप जाते वहां पर उनके साथ मिलकर झंडा फहराते तो अच्छा लगता, लेकिन जाकर वहां पर मोटरसाइकिल में कुर्सी धकेलना और वहां पर नारे देना और तैयारी के साथ जाना, इसकी एसआई, इसकी, इसकी एसआईटी से नहीं, इसकी एक इंक्वायरी हाई कोर्ट से होना चाहिए।
सर आजमी साहब आजमी साहब आजमी साहब,
मुझे बिल्कुल यकीन नहीं उत्तर प्रदेश की सरकार पर।
वाजिब बात आप कह रहे हैं बिल्कुल। abu aazmi, hear me out. abu aazmi, बड़ी पते की बात बोली आपने, लाख टके की बात बोली है कि इसकी इंक्वायरी, इसकी इंक्वायरी, इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए।
मुजफ्फरनगर के गुंडों को छोड़ने की तैयारी हो रही है। योगी महाराज पर जितने केसेस थे विड्रॉ किए जा रहे हैं, गुंडों को पूरी सह मिली हुई है।
लेकिन लेकिन वसीम सलीम के साथ 18 लड़कों को गिरफ्तार किया गया है, तो आपकी पार्टी के नेता रामगोपाल यादव इस निष्कर्ष में कैसे पहुंच गए?
हाई कोर्ट के एक जज, सिटिंग जज की इंक्वायरी होना चाहिए। उत्तर प्रदेश के किसी भी पुलिस की इंक्वायरी बिल्कुल बेमाने है।
वही तो मैं पूछ रहा हूं। आपने बोला नहीं नहीं, आपने आपने जो बात बोली मैं उस बात पे आता हूं। ये शॉर्ट्स प्ले कर रहे हैं, देश की जनता देखे इन विजुअल्स के ऊपर। यहां कहां भगवा झंडा नजर आ रहा है? chandan gupta सामने दिख रहा है, तिरंगा सामने दिख रहा है, क्या भगवा नजर आ रहा है? आपको नजर में आ रहा है? अगर आपको नजर में आ रहा है तो आप बोलिए। आपको chandan gupta के पास नजर में आ रहा है और आप कह रहे हैं लाल पट्टी बांधी हुई है।
अच्छा, कौन गया था वहां पर? वहां पर ये लड़के जो मुस्लिम लड़के झंडा फहरा रहे थे वो गए थे झगड़ा करने?
लाल पट्टी बांधना क्या गोली खाने, लाल पट्टी बांधना क्या गोली खाने का नाम है?
नहीं, गाड़ी
भगवा झंडा अगर कैरी भी कर रहे हैं तो क्या वो गोली खाने का नाम है? और आप गैर मुसलमान के नाम पर कैसे पहुंचे, मुझे बताइए।
क्यों गए वहां पर? क्यों गए वहां पर? उनसे झगड़ा क्यों शुरू किया?
क्या हिंदू, आप कह रहे हैं हिंदू ने ही हत्या कर दी है, इस निष्कर्ष पर आप कैसे पहुंचे?
वहां क्यों गए? वहां पर कासगंज के उन इलाकों में जहां मुसलमान झंडा फहराने की तैयारी कर रहा था, वहां मोटरसाइकिल लेकर गुंडागर्दी क्यों करने गए?
आपके पास कौन सी जांच एजेंसी है, कौन सी एफबीआई लेकर बैठे हैं आप? तो गोली मार देंगे?
गलत बात है ये, इस तरह से नहीं जाना चाहिए। और नारा हिंदुस्तान में रहना है तो वंदे मातरम पढ़ना पड़ेगा, पाकिस्तान मुर्दाबाद।
ठीक है, sambit patra, sambit patra, sambit patra, ठीक है, ठीक है abu aazmi, you made your point, I heard you, I heard you Abu भाई, I heard you.
मुसलमानों को क्यों सुनाते हो पाकिस्तान मुर्दाबाद? क्या मुसलमान पाकिस्तान के साथ खड़ा है क्या? आप मुसलमान।
sambit patra, एक पॉलिटिकल पार्टी इस देश में निष्कर्ष पे पहुंच जाती है कि गैर मुसलमान ने हत्या करी है, और आजम खान तो यहां नहीं रुकते, रामगोपाल यादव तो संसद के पटल पे यह बात कहते हैं और आजम खान बाहर ये बात कहते हैं कुछ बहुसंख्यक युवकों को नौकरी दिलाइए, नहीं तो मोटरसाइकिल पर घूमते हैं इधर उधर हर मोहल्ले में घुस जाते हैं, इनको सबसे ज्यादा जरूरत है। क्या एक धर्म को टारगेट करने की कोशिश हो रही है?
देखिए
What is your take?
देखिए अमीश भाई, मुझे लगता है अब वक्त आ गया है जब हमें दिल खोल के सच्चाई को जनता के सामने रखना चाहिए, क्योंकि जनता को भी लगता है कि कोई उनके दिल की आवाज को तो कहे और बिना पॉलिटिकली करेक्ट होकर कहे, जो सच्चाई है वो कहे। मैं कोशिश करता हूं। देखिए, सत्तर वर्षों से ये जो कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स चला है हिंदुस्तान में, उसमें एक वर्ल्ड कप चल रहा था धर्मनिरपेक्षता के नाम पर कि मैं सबसे बड़ा सेक्युलर पार्टी हूं और मैं सबसे बड़ा सेक्युलर पार्टी हूं, और इस वर्ल्ड कप में कहीं ना कहीं हिंदुओं को टेकन फॉर ग्रांटेड लिया गया। अरे ये तो हिंदू है, ये हमें ही वोट देगा, ये कहां जाएगा, इसको जाति के नाम पर बांटते रहो और मुसलमानों को अपीज करके इसको वोट बैंक बना दो। तो इसी का आज नतीजा है कि हिंदू अगर कोई मारा जाता है तो उसमें कहा जाता है ए छोड़ो ना, इस पे कोई कोई चिंता नहीं करेगा। मगर अगर किसी भी दुर्भाग्यवश कोई मुसलमान मारा जाता है, मैं तो नहीं चाहता हूं ना हिंदू मरे ना मुसलमान मरे, उस पर जिस प्रकार की जुनैद अखलाक के ऊपर जिस प्रकार की राजनीति होती है वो आपने देखा है। देखिए चंदन की बात की अभी मैं सुन रहा था जिस प्रकार बोला जा रहा था कि भगवा झंडा भगवा झंडा भगवा, अरे भैया भगवा झंडा ही तो है। वैसे तो भगवा झंडा मुझे कहीं दिख नहीं रहा था, मगर फिर भी मैं बोल रहा हूं दस भगवा झंडा होता तो क्या गोली मार देते? अरे जो लोग याकूब मेमन के लिए आधी रात में कोर्ट में जाकर गुहाई कर रहे थे कि याकूब मेमन को छोड़ दो, याकूब मेमन मुसलमान है तो क्या फांसी पे चढ़ा दोगे, वो आज कहते हैं कि अगर कोई भगवा झंडा
ठीक है, ओके,
पे
लेके जा
abu aazmi,
रात को जाकर बीस बीस तीस तीस पुलिस वाले दरवाजा तोड़ के घरों में घुस रहे हैं, ये कौन सी शराफत है?
रहा है तो उसे गोली मार दो। आप कमाल, आप बताइए, अरे याकूब मेमन के समर्थक, अरे आप तो याकूब मेमन के समर्थक हैं, अरे आप तो याकूब मेमन के समर्थक हैं, आप याकूब मेमन के समर्थक हैं।
आप इंक्वायरी करिए। जब तक अगर उसको मुसलमान मारने वाला है तो फांसी के फंदे पर चढ़ा दीजिए, कोई मना नहीं करता है।
याकूब मेमन के साथ काम करने वाले लोग आज भगवा झंडा को गाली देंगे, चंदन लगाने वालों को गाली देंगे?
लेकिन बिना इंक्वायरी के इस तरह से किसी को गिरफ्तार करके एक कौम को बदनाम करना ये अच्छी बात नहीं है। सरकमस्टांसेस देखिए कि किस तरह से ये झगड़ा शुरू हुआ है, इस पर तो बात ही नहीं करते आप लोग।
नहीं, कोई सरकमस्टांसेस नहीं। आपने ये क्या कहा कि भगवा झंडा लेके गया इसलिए गोली मार देंगे, वंदे मातरम कहा तो गोली मार देंगे? अरे याकूब मेमन के पीछे आप खड़े हो जाते हैं, याकूब मेमन को फांसी नहीं चढ़नी चाहिए।
क्यों जाएंगे भाई भगवान? मुस्लिम इलाके में जाकर के पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाना, एक बहुत अच्छा ऑफिसर ने बात किया, एक ट्रेंड बन गया है।
अरे मुस्लिम इलाका क्या होता है? अरे क्या आप, आपका, अरे मुस्लिम इलाका क्या होता है?
आप चाइना मुर्दाबाद क्यों नहीं करते कभी?
क्या होता है मुस्लिम इलाका? वापस लीजिए।
चाइना से हमारी दुश्मनी है, पाकिस्तान मुर्दाबाद मुसलमानों के मोहल्ले में क्यों चिल्लाते हैं?
अरे मुस्लिम इलाका क्या होता है भैया? ये मुस्लिम इलाका, ये मुस्लिम इलाका क्या होता है?
अपने मोहल्ले में चिल्लाइए ना, हमको बुलाइए, हम भी चिल्लाएंगे पाकिस्तान मुर्दाबाद, मगर हमें क्यों चिल्लाते हैं?
ये ये मुस्लिम इलाका, अपना मोहल्ला, अपना मोहल्ला, ये मुस, ये मुस्लिम इलाका क्या होता है?
हमारा कोई पाकिस्तान से लेना देना नहीं है। आप जबरदस्ती मुसलमानों को पाकिस्तान के साथ जोड़कर इस मुल्क में बदनाम करना चाहते हैं, ये अच्छी चीज नहीं है।
अमीश भाई, अमीश भाई, अमीश भाई, मैं मैं चाहता हूं कि आप क्लैरिफाई करें, आप क्लैरिफाई करें ये मुस्लिम इलाका क्या, हमारा इलाका क्या होता है, हमारे इलाके में आप क्यों आते हैं, ये क्या मतलब होता है? इन्होंने देश का विभाजन कर रखा है। ये मुस्लिम इलाके में हिंदू नहीं घुसेगा, हिंदू घुस के वहां पे भगवा झंडा लेकर भी नहीं जाएगा, वहां वंदे मातरम नहीं करेगा।
अरे जनाब, बढ़ चुका है इलाका। आप आज आज देश की हालत इतनी खराब है कि मुसलमानों को चुन चुन करके परेशान किया जा रहा है, उनको मकान किराए पे नहीं दिया जा रहा है, उनकी प्रॉपर्टीज नहीं बेचने दी जा रही है।
नहीं नहीं, आप पहले बताइए ये मुस्लिम इलाका क्या होता है, ये मुस्लिम इलाका क्या होता है? इनको इनको परेशान कर रहे हैं, इनको
ठीक है, मैं आप दोनों को
मुसलमान मजबूर होकर बेचारा अपना इलाका छोड़कर एक तरफ जा रहा है ताकि कुछ सेफ्टी मिले।
परेशान कर रहे हैं। बताइए। अरे भैया बीस प्रतिशत हो गए परेशान होकर होता है।
पुलिस की गुंडागर्दी, सरकार की गुंडागर्दी, आरएसएस की गुंडागर्दी, क्या करेगा
सुनिए, मैं दस सेकंड में बोलता हूं, मैं
नहीं, abu aazmi,
बेचारा मुसलमान?
दस सेकंड में बोलता हूं।
abu aazmi, abu aazmi, abu aazmi, मैं आपको दो जगह करेक्ट करना चाहूंगा।
ये जो हिंदुओं के ऊपर गाली कर रहे हैं, सुन लीजिए, सुन लीजिए, दस सेकंड सुन लीजिए, सुन ली अमीश भाई सुन लीजिए।
abu aazmi, hear me out. नहीं, होल्ड, होल्ड ऑन sambit patra, देखिए होल्ड ऑन, मैं चाहता हूं भावनाओं को ना भड़काया जाए। Point number two, abu aazmi, वहां वंदे मातरम अगर हुआ, भारत माता की अगर जय हुआ, भगवा भी हुआ, लाल पट्टी भी हुई आपके अकॉर्डिंगली, लेकिन पाकिस्तान, लेकिन पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान मुर्दाबाद तो अव्वल हुआ नहीं वहां पर, अगर पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगा भी दिया गया उधर, तो गोली मारने का लाइसेंस तो किसी को नहीं मिलता।
नहीं नहीं, मुस्लिम इलाका क्या होता है पहले ये बताइए।
और उससे भी ऊपर आपने तो फैसला सुना दिया कि गैर मुसलमान ने हत्या करी है।
जी नहीं, गोली नहीं मारा है किसी ने, इंक्वायरी करो।
नहीं नहीं, ये, ये फैसला आपने कैसे सुनाया?
जो लोग पहले से हथियार के लेकर आए थे, तैयारी में आए थे, वो गोली मारेंगे।
मैं आपसे सवाल पूछता हूं, ये फैसला आपने कैसे सुनाया गैर मुसलमान ने हत्या करी है?
जो अपने महल्ले में भगवा झंडा फहरा, अपने महल्ले में तिरंगा झंडा फहराने।
अभी पता नहीं हत्या किसने करी है। सलीम वसीम को गिरफ्तार किया गया है, अठारह लड़कों को गिरफ्तार किया गया है। आप मुझे बताइए, आप किस बिना के ऊपर इतनी बड़ी स्टेटमेंट आपके नेता दे रहे हैं? और आजम खान तो और आगे बढ़ते हैं। आजम खान कहते हैं बहुसंख्यकों को लड़कों को काम दो, क्या क्या बहुसंख्यक इस देश में गुंडागर्दी कर रहा है, यह कहना चाहते हो आप?
स्टेटमेंट इस बिना पर दे रहे हैं कि यहाँ के बैठे हुए लोग किसी झगड़े की तैयारी में नहीं थे। यहाँ के बैठे हुए लोग सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान का नारा लगा रहे थे और झंडा फहरा रहे थे।
नौकरी मुस्लिम लड़कों को नहीं चाहिए क्या?
इनका झगड़ा करने का कोई मूड नहीं था। जो लोग मोटरसाइकिल पर यहाँ आए बड़े हैकड़ बन करके कुर्सियां फेंकने लगे, आगे बढ़ने लगे, वो लोग जिम्मेदार हैं, इसकी इंक्वायरी होना चाहिए।
सुनिए अमीश भाई,
ठीक है, ओके, तीस सेकंड में sambit patra आप रिस्पॉन्ड करिए, फिर मैं सुधीन भदौरिया के पास जा रहा हूं।
मैं किसी मुसलमान का, किसी हिंदू का कोई बात नहीं है, इसमें किसी का पक्ष लेना बिल्कुल मेरा मकसद नहीं है।
अबू भाई, Abu Azmi, you made your point now. Abu Azmi, you got your turn, you made your point. Okay, मैं सीधा रुख करता हूं sambit patra का। Sambit Patra respond in thirty seconds, then Sudhir Bhadauria his turn.
देख देखिए, आज जब समाजवादी पार्टी कह रही है कि बहुसंख्यक हिंदू लड़कों को आप नौकरी दीजिए नहीं तो वो दंगा फैला रहे हैं, अगर यही शब्द किसी ने अल्पसंख्यकों के लिए कहा कह दिया होता तो आज क्या होता? आज ये अवार्ड वापस करके सड़क पे संविधान बचाओ या रैली निकाल रहे होते कि देश खतरे में आ गया है।
ठीक है,
दूसरी बात है, ये यही समाजवादी पार्टी है जिन्होंने आतंकवादियों को मुस्लिम मुस्लिम कह के कि ये मुस्लिम है या आतंकवादी होंगे भी तो इनको छोड़ दिया जाए, इस प्रकार का एक सर्कुलर जारी किया था।
जिम्मेदारी सब तो कह रहे हो आप लोग, आपने छोड़ा क्या अल्पसंख्यक के लिए?
उसके बाद इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट ने लताड़ लगाई थी कि आतंकवादियों को कैसे छोड़ सकते हैं। अरे ये वह पार्टी है जो आतंकवादियों को भी छोड़ सकती है क्योंकि इनको वोट चाहिए।
जी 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 जी, ठीक है, मैं रुख करता हूं अब सुधीन भदौरिया का।
जी हाँ, जी हाँ, मुंबई के अंदर, मुंबई के अंदर प्रोसिक्यूटर ने कहा कि मुझे ऊपर से दबाव है कि भगवा ब्रिगेड के जो लोग बम ब्लास्ट में पकड़े गए हैं उनके साथ रियायत करो।
भदौरिया साहब, सर, अब, अब अबू आजमी, अबू आजमी, आपको पूरा वक्त मिला आपका। नहीं नहीं,
ये मैंने नहीं कहा, ये ऑन the statement है भगवा ब्रिगेड के लोगों को छोड़ने के लिए प्रोसिक्यूटर का।
बताइए बताइए बताइए, हिंदुओं को आतंकवादी बता रहे हैं आपके चैनल में बैठ के। हिंदुओं को आतंकवादी नॉन स्टॉप ये हिंदुओं को आतंकवादी बताने का काम कर रहे हैं।
हम्म, नहीं नहीं, वो आतंकवादी, जी हाँ, जो आतंकवाद के केस में बंद थे, जो आतंकवाद के केस में बंद थे, ठाकुर प्रज्ञा सिंह, पुरोहित
नहीं नहीं, अबू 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 सलेम साहब, ये हिंदुओं को आप बार बार आतंकवादी बताने का काम ना करें।
ठीक है,
पांडे, जो लोग आतंकवाद के केस में बंद थे, उन लोगों को छोड़ने
आप हिंद, अरे भैया कोर्ट ने छोड़ा है उन्हें, हिंदुओं को बार बार
बोथ ऑफ यू,
के लिए रोहिणी सालियान ने
आतंकवादी बताने का काम ना करें।
मेरी गुजारिश है,
खुद स्टेटमेंट दिया है कि मुझे ऊपर से दबाव है कि मैं इनके साथ नरमी बरतूं, और वही नरमी बरतवा करके आप लोगों ने उसको केस से बाहर
बार बार हिंदुओं को आतंकवादी बताकर और अभी आपने chandan gupta को गुंडा बताकर आपने हिंदुओं के साथ बिल्कुल उचित नहीं किया है।
ठीक है,
निकलवा लिया।
देश देख रहा है, देश इसका जवाब
क्या बात करते हैं आप लोग? चार चार
देखिए
देगा।
जजेस ने निकलकर कहा सुप्रीम
देखिए अबू आजमी
नहीं नहीं,
कोर्ट से कि
साहब,
मैं तो चाहता हूं कि ये माफी
इस देश के अंदर जो
sambit patra साहब,
मांगे।
चल रहा है ठीक नहीं चल रहा है।
अबू आजमी
इन्होंने
वो जजेस
साहब, अबू आजमी साहब,
chandan gupta को भी गुंडा कहा है,
बेचारे शरीफ थे, कुछ तो नहीं बोला उन्होंने।
अबू अबू आजमी
chandan
उनको बोलना
साहब, अबू आजमी साहब, अब आपने
gupta को गुंडा कहने
चाहिए कि नरेंद्र
काफी बातें कह ली।
के लिए माफी मांगनी चाहिए।
मोदी एंड कंपनी का इंटरफेरेंस सुप्रीम कोर्ट तक चल रहा है।
आपके पास लगता है कि सीबीआई, एसआईटी, उत्तर प्रदेश पुलिस से ज्यादा जानकारी है? इस जानकारी को कृपा करके आप सरकार को दीजिए।
अरे माफी वाफी मांगने की बात करते हो तुम, चलो निकल जाओ।
कोई किसी को निकलने के लिए नहीं बोल रहा। मैं सुधीन भदौरिया के पास इस दौर में जाना चाहता हूं।
किस बात की?
बताइए, ये ये तो निकाल दे रहे हैं देश से।
भदौरिया साहब, मैं आपको एक बयान पढ़ रहा था। Hold on, hold on, hold on sir, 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 hold on, Abu Azmi साहब। भदौरिया साहब, आपका एक मैं बयान पढ़ रहा था, योगी आदित्यनाथ भी राजधर्म का पालन नहीं कर रहे, ये देश और यूपी के लिए बहुत ही शर्म की बात है। किस राजधर्म की आप बात कर रहे हैं और क्या आपको लगता है कि बीएसपी और एसपी राजधर्म का पालन कर रही है? समाजवादी पार्टी तो कह रही है वो गैर मुसलमान थे जिन्होंने मारा, वो राजधर्म है?
ये ये देखिए, मैंने ये नहीं कहा, मैं तो आप दोहरा रहा था उस बयान को, उस वक्तव्य को जो श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने गुजरात में जब दंगे हुए और नरेंद्र मोदी जी मुख्यमंत्री थे, नरेंद्र मोदी जी उनके बगल में बैठे हुए थे, उस समय श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने गुजरात में सभा को संबोधित करते हुए कहा कि इन्होंने अपने राजधर्म का पालन नहीं किया, इन्होंने यहाँ के नागरिकों को सुरक्षा नहीं प्रदान की। और देखिए, मैं नहीं कह रहा हूं, उत्तर प्रदेश के महामहिम गवर्नर नहीं है, ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी है, चाहे वो किसी भी धर्म का नागरिक हो।
जी। ठीक है।
हम पूरे इस मौके पर चंदन के परिवार के साथ ही नहीं बल्कि उस हर व्यक्ति के साथ हैं। पर मैं ये आप जैसे लोगों से ये पूछना चाहता हूं कि क्या एक साल से ऊपर हो गया है, नजीब नहीं मिला तो किसी को इनका उसका दर्द नहीं हो रहा है क्या?
ठीक है।
और क्या रोहित वेमुला की जिस तरह से जान गई उसका दर्द नहीं है? तो उनकी माओ को भी दर्द है। अगर इनकी माँ और जो हमारा भाई चंदन है, हमें उसका भी दर्द है। पर देखिए, एक तरफा नहीं चलेगा।
पर आपने चंदन में तो चंदन में आप भी यही फैसला सुना रहे हैं क्या कि गैर मुसलमान ने मारा?
कुछ लोग अब उन्नीस, दो हजार उन्नीस की तैयारी में, 2019 की तैयारी में खून की होली खेलना चाहते हैं।
नहीं, आप भी, आप इस बयान पर क्या कहते हैं? जो गैर मुसलमान ने मारा वाला बयान है उस पर आपकी स्पष्ट राय क्या है?
कुछ लोग 2019 की तैयारी में खून की होली खेलना चाहते हैं।
उस पर अपनी दो टूक राय दीजिए ना सर।
हम उसकी निंदा करते हैं। ये देश संविधान के हिसाब से चलेगा। इन लोगों के सांप्रदायिक दंगों के कराने के हिसाब से देश को कमजोर करने वाली जो ताकतें हैं उसका हम मुकाबला करेंगे।
ठीक है। अच्छा, ये तो आपने बहुत बड़ा बयान दे दिया है। मैं सैयद रिजवान का रुख करता हूं।
हम ये दंगे वगैरह नहीं होने देंगे।
रिजवान साहब, रिजवान साहब मैं आपका रुख करता हूं। अभी तक आपने debate को पूरा सुना, abu aazmi को भी सुना, भदौरिया साहब को भी सुना, sambit patra को भी सुना। मैं आपके पास आऊंगा कासमी साहब। सैयद रिजवान, जो कुछ हो रहा है और जो कुछ कहा जा रहा है आपके सामने है। जुनैद की बात भी आती है, रोहित वेमुला की बात भी आती है, बात अखलाक की भी आ जाती है, और चंदन की बारी जब बात आती है तो यह कह दिया जाता है कि गैर मुसलमान ने मारा है, यह फैसला सुना दिया जाता है।
अमीश भाई, छोटी छोटी दो तीन बातें, बहुत छोटी छोटी। पहली बात, छोटी बात, जो 26 जनवरी को ये शर्मनाक घटना हुई है, ये किसी ने भी की हो, माहौल बहुत ख़राब था, सोशल मीडिया पे बहुत ख़राब था। मैं मुबारक देता हूं शासन प्रशासन को और योगी जी को कि उन्होंने उस गली के अलावा कहीं इस उत्तर प्रदेश में कोई हिंसा नहीं होने दी। अगर हिंसा होती, यही कुछ मीडिया का हिस्सा और ऑपोजिशन बैठ के बोलता कि 2019 की तैयारी शुरू हो गई है। पहली बात, योगी जी को इस बात की मुबारकबाद।
दूसरी बात, जो एक फुटेज आया अमीश भाई जिसमें यह तथाकथित कहा गया है, अभी उसका इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, कुछ हिंदू लड़के हथियार लहरा रहे थे, वो कोई पर्सनल फुटेज नहीं है, वो एक सरकारी ऑफिस के सीसीटीवी कैमरे से पुलिस ने निकाला है, पुलिस ने स्टडी करके मीडिया को हैंडओवर किया है, उसको छुपाया नहीं गया है। डीजीपी ने कहा है कि इन्वेस्टिगेशन में इस वीडियो का भी संज्ञान लिया जाएगा।
जी।
पुनः दूसरी बार शासन प्रशासन और योगी जी को इस ट्रांसपेरेंसी के लिए मैं मुबारकबाद देता हूं।
अब आप योगी जी को बधाइयों का सिलसिला बंद करें और मेरे को सीधे सवाल का जवाब दें।
मेरे हिसाब से यही राजधर्म है।
जो क्या, जो ये गैर मुसलमान वाली बात बोली गई, नहीं नहीं, आपको, आपके लिए जरूरी होगा, आपके लिए जरूरी होगा।
नहीं, बंद नहीं, ये बहुत जरूरी है, ये बहुत जरूरी है। नहीं, मैं आ रहा हूं, ये भी बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है।
मैं आपसे, मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, ये जो गैर मुसलमान की बात है, क्या ये बात जायज है?
तीसरी बात, ती,
जो बात अभी थोड़ी देर पहले सुधीर भदौरिया कह रहे थे, क्या वो बात जायज है?
जी जी
उसका जवाब आपने नहीं दिया।
सपा के नेताओं से, सपा समाजवादी पार्टी,
मैं अंतराल के लिए रुक रहा हूं, मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, मैं ब्रेक के लिए रुक रहा हूं, ब्रेक के बाद आपके पास आऊंगा। आप देखते रहिए आर पार का ये बेहद जबरदस्त एपिसोड।
सपा समा।
आखिर किस बिना के ऊपर, किस बिना के ऊपर ये आकलन, ये फैसला, ये निर्णय, ये निष्कर्ष निकाल लिया जाता है कि गैर मुसलमान ने तो हत्या नहीं करी, तो फिर किसने करी हत्या? किसने करी हत्या? उस पर कुछ नहीं कहा जाता। क्यों? आर पार आज इसी पर है। आप देख रहे हैं आर पार और मेरे साथ इस दौर के अंदर डॉक्टर sambit patra, abu aazmi साहब, सुधीर भदौरिया, सैयद रिजवान अहमद, मकसूद अल हसन कासमी साहब है, चेयरमैन इमाम काउंसिल के। कासमी साहब अभी तक डिबेट में नहीं आए। कासमी साहब, बहुत पॉइंटेड सवाल आपसे पूछता हूं, क्या इस निष्कर्ष पे आना ठीक है एकदम से एक हफ्ते के अंदर ही कि गैर मुसलमान ने हत्या की है? इस निष्कर्ष पे आना जायज है जब जांच चल रही है, 18 लड़कों की अरेस्ट हो चुकी है?
देखिए, पहले पहली बात तो यह है कि हिंदू मुस्लिम खेलना गलत है, बहुत ज़्यादा गलत है। एक इंसान की जान गई है, हम उसके गम में बराबर के शरीक और भर्त्सना करते हैं। दूसरी बात यह है, जिस तरह से बार बार डीएम, एसपी, नए नए वर्जन, नई नई थ्योरियां निकल कर आ रही हैं, तो इस पर शक तो होना लाजमी है कि असल कातिल कौन है। और ये मामला एक हाई कोर्ट की बेंच इसकी इंक्वायरी करे कि असल कातिल है कौन, और सब जो भी हो, किसी भी धर्म का जात से छोड़ दीजिए, वो कातिल है, वो फसादी है, उसको सख्त से सख्त सजा मिली जाए।
पर यहां तो जो रामगोपाल यादव ने निष्कर्ष दे दिया गैर मुसलमान है, मुसलमानों को परेशान करने की कोशिश हो रही है।
लेकिन सवाल यह है, आज आज हाँ, रामगोपाल यादव ने कहा जबकि आज मुकम्मल शांत है, कासगंज शांत है। लेकिन आप ये बताइए, जब डिबेट बजट पे होनी चाहिए, बजट की खामियां, बजट की बुराइयां, बजट की अच्छाइयों पे होनी चाहिए, आज मीडिया इसको क्यों भड़का रहा है? सवाल ये, मैं भी जो हम यहां बैठ करके क्या हम इसको हवा नहीं दे रहे?
मीडिया भड़का रहा है, रामगोपाल यादव संसद में बोल रहे हैं और मीडिया भड़का रहा है।
क्या हम इसको हवा नहीं दे रहे?
बजट पे कल डिबेट करी थी हमने।
क्या कासगंज शांत नहीं है इस वक्त? क्या इस वक्त पीसफुल नहीं है कासगंज?
अच्छा, अब आप इकोनॉमिस्ट भी हो गए। सैयद रिजवान, सैयद रिजवान, ओके, नहीं नहीं, अब सैयद रिजवान, ठीक है, 10 सेकंड और।
मुझे इसका जवाब दीजिए। दूसरी बात, मुझे एक बात, मेरी बात पूरी नहीं हुई, मुझे बात पूरी जी। कुछ ताकतें ऐसी हैं जब जिन्होंने देश की आज़ादी में हिस्सा भी नहीं लिया, जो 60 साल तक देश को के तिरंगे को मान्यता भी नहीं दी, जब वो मुसलमानों के हाथों में तिरंगा देखते हैं
अमित जी अमित जी अमित जी, मौलाना साहब से कहिए कि देश की आज़ादी
जी
तो वो आपे से बाहर हो जाती है वो ताकतें।
में,
ठीक है, ठीक है, ओके। सैयद रिजवान जवाब, जवाब सैयद रिजवान पहले आपका जवाब।
अरे मौलाना साहब, मौलाना साहब और काजमी भाई, एक बच्चा मारा गया है, एक बच्चा अंधा हुआ है। 26 जनवरी के दिन, 26 जनवरी के दिन का ये कांड है। आजादी में किसने झंडा फहराया नहीं फहराया, इसको पॉलिटिसाइज क्यों कर रहे हो? राजनीति में मुसलमान की आहुति कब तक देते रहोगे? चांद मरे या चंदन मरे, सलीम मारे या सुरेश मारे, क्या फर्क पड़ता है? ए, ए, कसम खाओ कि 15 अगस्त के दिन ऐसा नहीं होगा देश में, प्यार मोहब्बत से यात्रा निकाली जाएगी। आप लोग क्यों पॉलिटिक्स करते हो?
नहीं,
आजादी में किसने झंडा फहराया, आजादी में किसने नहीं फहराया?
पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स हम नहीं कर रहे हैं। अभी बात हो रही थी, अभी बात हो रही थी, मीडिया के एक वर्ग ने यह कहा कि तिरंगे पे झंडा दंग, दंगा, तिरंगे पे दंगा ही नहीं हुआ, दंगा कुछ और आपत्तिजनक बातों से हुआ है।
आप लोग के खुद आप कहते हो कि पॉलिटिक्स हो रही है, खुद बैठ के पॉलिटिक्स करते हो। अरे खुद क्यों पॉलिटिक्स कर रहे हो आप? कभी आप मीडिया को बोलते हो मीडिया पॉलिटिक्स कर रही
वहां
आप थे
है,
पर किसी ने भी पाकिस्तान के
वहां पर, आप थे
और खुद आके
हक में कोई भी
वहां
चैनल पे
नारा नहीं लगाया,
पर, आप थे वहां पर,
पॉलिटिक्स करते हो आप।
पाकिस्तान के हक में कोई भी
आप थे
आजादी में क्या
ना।
वहां पर,
हुआ,
आप लाइए फुटेज, लाइए
जो निष्कर्ष में जा रहे हैं आप, आप थे वहां पर, फुटेज
गदर में क्या हुआ, अरे
फुटेज
आइए,
क्या मतलब तुम्हें
दिखाइए,
फुटेज आइए, फुटेज
काजमी इस बातों से?
किसने कहा है पाकिस्तान जिंदाबाद का कहा नारा है वहां पर?
आइए। कहा आपने देखा? आपत्तिजनक नारा आप किसको कहते हैं?
पर मैं क्या बात कर रहे हो आप?
वंदे मातरम आपत्तिजनक नारा है, भारत माता की जय आपत्तिजनक नारा है।
नहीं नहीं, ये कहा जा रहा है कि आपको अगर हिंदुस्तान में रहना है तो वंदे मातरम कहना होगा।
अच्छा अच्छा,
इस तरह की ऑब्जेक्शनेबल बातें हुई हैं।
ये विजुअल बीच में चल रहे हैं, आराम से अपना ब्लड प्रेशर मत हाई करिए।
मैं ये कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं, आप दिखाइए।
ये विजुअल देखिए, ये विजुअल क्या कह रहे हैं, ये इसमें आपत्तिजनक क्या हो रहा है, इसमें आपत्तिजनक क्या हो रहा है, आपत्तिजनक बताइए।
नहीं नहीं, आप मुसलमान मुसलमानों पर जो आरोप लगा रहे हो, खुदा के वास्ते मुसलमानों पर आरोप मत लगाइए।
आ, अच्छा,
जो पैसे से पैसा लगा करके तिरंगा तिरंगा के झंडे लहरा रहे हैं, चंदा करके कर रहे हैं, वो पाकिस्तान के हक में झंडा लगा वो नारे लगाएंगे, वो पाकिस्तान जिंदाबाद की बातें करेंगे।
गैर मुसलमान वाली बात जायज, तो आप अच्छा गैर मुसलमानी वाली बात जायज है, सब अपनी तरफ की बातें आपको जायज लग रही है।
ये कितने, क्या वो हिंदुस्तानी नहीं है?
हाँ, अभी आप इतना बड़ा
क्या वो हिंदुस्तान के रहने वाले नहीं है?
कहोगे कि इसका
लेक्चर दे रहे थे, आजमी साहब
क्या वो 26 जनवरी
रिएक्शन नहीं हुआ है,
इंतजार करिए आप।
मनाने का हक नहीं रखते?
हमेशा एक्शन का रिएक्शन हुआ है।
क्या वो अब्दुल हमीद चौक पर झंडा नहीं लगा सकते?
अगर इस तरह से जाकर छेड़ोगे ना तो फिर जो होगा देखोगे।
अच्छा, sambit patra जवाब, sambit patra जवाब। आजमी साहब होल्ड करिए आप, sambit patra जवाब, 40 सेकंड का वक्त है आपका।
हाँ, मैं बड़े ध्यान से देखिए, मैं बड़े ध्यान से सुन रहा था। मैं काजमी जी के पहले जो उन्होंने बातें कही, बड़ा अच्छा कहा कि हिंदू मुस्लिम बिल्कुल नहीं करना चाहिए और इसमें सौहार्द बनाना चाहिए, ठीक बात है। मगर जब जुनैद, अखलाक और उसके बाद गौरी लंकेश की हत्याएं हुई थी जो दुर्भाग्यपूर्ण थी, चंद मिनटों के अंदर हिंदू मुस्लिम किसने किया था? चंद मिनटों के अंदर की राइट विंगर्स ने मारा है, किसने किया था? तीसरी बड़ी बात है, आप देखिए यहां सलीम, वसीम, नसीम की बात हो रही है, उनके घर से यहां असले भी निकले हैं, टीवी पे दिखाया गया है, पुलिस ने बताया है कि क्या क्या बंदूक निकला, असला इत्यादि निकला, बम भी निकला उसके घर, मगर उस पर एक निंदा, उनका बैकग्राउंड भी है, वो सब कुछ आप लोगों ने दिखाया, मगर फिर भी एक बार भी वो निंदा नहीं की गई।
उनका बैकग्राउंड भी है।
बात यहां की कि क्या हो रही है कि अरे मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र में कैसे घुस आए, भगवा झंडा लेके कैसे आ गए, वंदे मातरम कैसे बोल दिया, मतलब बम रखो ठीक है, सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं आपके बीच, मैं
नहीं भाई, निंदा हमने पहले की है, हम तो पहले नहीं। संबित साहब आप ऐसा मत कीजिए, हम निंदा करते हैं, हम भर्त्सना करते हैं, हम तो कहते हैं
कासमी
आपके, मैं
जब तक
साहब आपके बीच में नहीं बोले थे।
आपके बीच में नहीं बोल रहा था, आपके बीच में नहीं बोल रहा था, सुन लीजिए।
देखिए देखिए एक कस्टमरी निंदा होता है कि जब आप पकड़ में आ जाए तो बोल जाए हाँ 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 मैं निंदा निंदा निंदा। और एक होता है जब निंदा मन से होती है ना तो शुरू से ही निंदा करता है आदमी।
जी।
तो आप शुरू से निंदा नहीं कर रहे थे, आप शुरू से आप लोग बोल रहे थे वो भगवा लेके कैसे आ गया, वो मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया में कैसे आ गया, उसने पाकिस्तान मुर्दाबाद कैसे बोल दिया।
ओके अब आ, जी।
अरे भैया, जब जुनैद अखलाक और गौरी लंकेश की बात होती थी उस समय तो आप खूब अवार्ड वापस कर रहे थे, उस समय तो आपको हिंदू मुस्लिम नजर आ रहा था, और जब चंदन मारा गया उस समय आपको हिंदू मुस्लिम नहीं करिए, उस समय आप यहां मत आइए।
नहीं। अरे भाई आप गलत कह रहे हो, देखिए फिर वही गलत है। आप सीधा सीधा जवाब, आपके अंदर इसलिए फ़ेमस हो कि सीधा सीधा सवाल का जवाब नहीं देते। मेरा सवाल यह है कि अब्दुल हमीद चौक पर तिरंगा झंडा
अच्छा आप मेरे सीधे आप तो फ़ेमस है सीधा जवाब देने के लिए।
नहीं, आप एसआईटी हैं, आपको जवाब देता रहूं।
लहराने का मुसलमान को हक नहीं है क्या, ये बताइए।
नहीं नहीं बिल्कुल हक है किसने मना
आप वहाँ जाकर के वहाँ कुछ कुछ लोग पहुँचे और जाके ये कह रहे हो कि हिंदुस्तान में रहना है तो आपको वंदे मातरम कहना होगा।
अरे किसने मना किया?
मैं इसमें एतराज उठा रहा हूँ।
तो आप वहां मौजूद थे?
अरे काजमी
सुनिए
क्या हमें अब्दुल हमीद वीर अब्दुल
साहब,
ठीक
सुनिए सुनिए
हमीद चौक
है okay okay hold on Sambit.
सुनिए सुनिए, मैं जवाब
तिरंगा झंडा
Syed Rizwan
देता हूं,
लहराने का हक
अमित भाई एक
Syed
मैं मैं
मिनट,
Rizwan Sambit
नहीं है क्या, ये
अमित
Patra
जवाब देता हूं,
भाई
hold on.
बताइए।
एक मिनट, अमित भाई,
Syed Rizwan is responding
मैं जवाब देता हूं।
आरएसएस आपे से बाहर क्यों हो जाती है मुसलमानों के हाथ में तिरंगा
Syed Rizwan रुकिए अब रुकिए अब रुकिए
मतलब आप गोली मार
काजमी भाई,
झंडा देखकर, ये है सवाल।
देंगे तो तो
संबित होल्ड ऑन।
काजमी भाई, काजमी साहब, काजमी साहब, टीवी पर बैठ के काजमी साहब अपने अपने युवाओं से ये बोलो कि अगर कोई तुम्हारे सामने आके नारा भी लगाता है तो तुम्हें उसके उसके नारे का जवाब तक नहीं देना है।
आप गोली मार देंगे।
क्या आप लोग गोली मारने को सैंक्शन दे रहे हो? क्या मैसेज दे रहे हो अपनी कौम में कि कोई अगर आके नारा लगाए तो उसको गोली मार दो?
नहीं नहीं, तोबा कीजिए, तोबा, खुदा से तोबा कीजिए, कोई तोबा कीजिए।
क्या बोल रहे हो टीवी पर बैठ के आप लोग?
हम तो कह रहे हैं जिसने मारी है उसको पकड़ो जाए, मगर ये कह रहा हूं भाई, ये कह रहा हूं इसकी थारो जांच होनी चाहिए, थारो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए।
शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। पहले कह रहे हो एक लड़का मरा है, फिर फिर सफाई दे रहे हो कि उसको गोली क्यों मारी गई। आप लोग को शर्म आनी चाहिए।
अरे शर्म आपको आनी चाहिए, आप पूरी एक पूरी कौम को आप उसमें कटघरे में खड़ा कर रहे हो।
अरे तुम लोग को शर्म आनी चाहिए। बार बार बोल रहे हो नारा क्यों लगाया, नारा क्यों लगाया?
मैं कह रहा हूं फसादात शुरू ऐसे होते हैं, मैं ये कह रहा हूं फसादात शुरू इस तरह से होते हैं।
क्या उत्तर प्रदेश में दंगे कराने चाहते हो? क्या चाहते हो कि हर तिरंगा यात्रा में एक हिंदू मारा जाए?
मैं ये कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं इतने बार आप ही खुद कह रहे हो, आपने अपनी जुबान से कहा कि एक लड़का जो जो पिस्टल लिए घूम रहा है वो मुसलमान नहीं है।
क्या चाहते हो तुम लोग? क्या चाहते हो तुम लोग? दंगे कराना चाहते हो उत्तर प्रदेश में?
आप अपनी जुबान से कह रहे थे अभी, आप खुद तो कह रहे हो अभी।
अरे मैं, अरे वो हिंदू है या मुसलमान है, क्या फर्क पड़ता है इससे? ये पुलिस का काम है।
भाई मैं यही तो कह रहा हूं, मैं तो इसको, आप हिंदू मुस्लिम पे बहस क्यों कर रहे हो?
तुम क्यों ये बोल रहे हो कि अगर नारा लगाया तो गोली मार दो?
अच्छा ठीक है ठीक है।
बजट बजट पर debate होनी चाहिए, डेवलपमेंट पर debate होनी चाहिए।
क्या संदेश दे रहे हो अपनी कौम को? क्या मैसेज दे रहे हो अपने युवाओं को?
कल ही बजट आया है, आप हिंदू मुस्लिम खेल रहे हो इसमें,
शर्म आनी चाहिए तुमको, माफी मांगो तुम।
अच्छा आपको बजट की बड़ी चिंता हो रही है। वो अब आज आजम खान ने तो बजट में भी कह दिया कि बहुसंख्यकों को नौकरी दिलवा दीजिए, नहीं तो वो कुछ
नारा कैसे लगाया, नारा कैसे लगाया? अरे क्या नारा लगाएंगे तो गोली मार दोगे क्या?
आप उल्टा मत बोलिए।
नहीं नहीं होल्ड ऑन, रुकिए अब आप रुकिए कासमी साहब। सैयद रिजवान, अब मैं संबित आपको बताऊंगा, abu aazmi की टर्न है, सुधीर भदौरिया की टर्न है, abu aazmi की टर्न है।
तुम उल्टा बोल रहे हो।
abu aazmi, abu aazmi, मैं बार बार इस सवाल पर इसलिए आ रहा हूं, आज एक खबर यह भी आई कि चंदन के फादर को धमकी दी गई है। हालांकि पुलिस ने बोला अभी तक उन्होंने ऑफिशियली हमें कंप्लेंट इस पर नहीं कराई है, लेकिन पुलिस ने सुरक्षा दे दी है। पॉइंट नंबर टू, देश जानता है कि ये हत्या गैर मुसलमान ने करी है। मैं बार बार वही सवाल पूछ रहा हूं और मुसलमानों को टारगेट करा जा रहा है। अगर कोई वारदात हुई है और पुलिस गिरफ्तारियां कर रही है तो हम पुलिस का की इन्वेस्टिगेशन का तो इंतजार करेंगे या हम निष्कर्ष तक पहुंच जाएंगे गैर मुसलमान ने करी है?
इतनी सिलेक्टिव अप्रोच क्यों जनाब?
नहीं नहीं, जिनकी सरकार है, जिन, जिनकी सरकार है उनकी नीयत बिल्कुल सही नहीं है। उन्होंने मुजफ्फरनगर में 60 मुसलमानों को मारने वाले लोगों पर जो केस हुआ था वो केस विड्रा कर रहे हैं। खुद मुख्यमंत्री महाराज के ऊपर इतना राइट के बलबे के केसेस हैं, वो विड्रा कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर यह है कि यहाँ पर वो लोग अपनी जगह पर बैठे हुए थे, यहाँ गए लोग। अगर रामगोपाल यादव साहब ने कोई बात कहा है तो ये कोई सड़क पे बैठा हुआ कोई मामूली आदमी नहीं, वो एक बहुत ही सूझबूझ के इंटेलेक्चुअल नेता है। उन्होंने जरूर कोई न कोई इंक्वायरी किया होगा तो कहा होगा इसमें हिंदू और मुसलमान की कोई बात नहीं है, दंगाई जो है पकड़े जाना चाहिए, मुसलमान हो या हिंदू हो।
जी।
लेकिन जो सोशल मीडिया पे आ रहा है कि मुसलमानों के घरों में घुस घुस करके दरवाजे तोड़ तोड़ करके निकाला जा रहा है, ये कोई तरीका नहीं है जिस तरह से हो रहा है।
नहीं, पुलिस तो अपनी कार्रवाई करेगी ना।
मैं अभी एक उत्तर प्रदेश के additional DGP mister Surya Kumar Shukla home guard के एडिशनल डीजीपी हैं, उन्होंने शपथ लिया है आज, शर्म नहीं आती उनको।
sambit patra,
वो कह रहे हैं मैं शपथ लेता हूं कि राम मंदिर वहीं बनाएंगे।
उनको सरकार ने तलब कर लिया, आपने किस हिसाब से शपथ ली है? खबर आगे की यह है, योगी सरकार ने उनको तलब कर लिया है कि आपने शपथ कैसे ली, यह भी खबर है।
बताइए आप, आप
पूरी खबर की जानकारी रखिए आप।
अब मैं जवाब देता हूं।
ओके sambit patra रिस्पॉन्ड।
उनको सस्पेंड होना चाहिए।
देखिए, बड़ा आश्चर्य का विषय है।
ये, ये, ये हिम्मत कैसे पड़ती है लोगों की सब करने की? ये माहौल जो खराब किया जा रहा है।
अरे सुन लीजिए, बड़ा आश्चर्य।
मैं कभी भी देखिए हिंदू और मुसलमान की कोई बात नहीं है, लेकिन यहां पर
अरे अमीश भाई, हम बोल सकते हैं,
बोलिए संबित, बोलिए।
ये लोग चलकर वहां गए,
abu aazmi आपको पूरा
कैसे बोलूं, ये चिल्ला
तैयारी के साथ
एक मिनट मिला
रहे हैं।
गए।
बोलने के लिए, आप संबित को रिस्पॉन्ड करने दीजिए ना। आपने सरकार पे इतना बड़ा आक्षेप लगा दिया कि सरकार ऐसी है जो मुसलमानों को फंसाना चाहती है।
अब सुन लीजिए, पहली बात मैं दो चीजों का जवाब देता हूं।
जवाब संबित,
अब देखिए, यहां पर बोला गया कि मुसलमान इस देश में सेफ नहीं है।
अरे सारे, सारे गुंडों को सबको विड्रॉ किया जा रहा है, गुंडों का हौसले बुलंद है कि फसाद करो कोई फर्क नहीं
अब मैं कैसे बोलूं अमीश भाई? देखिए अमीश जी कैसे बोलूं? नहीं नहीं
बोलने दीजिए ना।
पड़ता क्योंकि सरकार हमारी है, विड्रॉ हो जाएगा केस।
अमीश जी सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सु, सुन लीजिए अमीश जी, यहां पर या, अरे आप ही अमीश जी सुन तो लीजिए।
आप गुंडों को संरक्षण दे रहे हैं, sambit patra ये कह रहे हैं ये।
अमीश जी, अमीश जी यहां शुरू में कहा गया कि यहां पर मुसलमान इस देश में सेफ नहीं है। आप अमीश जी बताइए, आज हमारे मुसलमान भाई और अब बीस प्रतिशत है, कंसेंसस में बढ़ के हुए, डेमोग्राफी बढ़ रही है, ये सेफ नहीं है इस देश में। और वहां पाकिस्तान में देखिए, हिंदू जहां पर पहले बीस प्रतिशत था वो अब दो प्रतिशत हो गया है। आप यहां क्या मजाक कर रहे हैं? अरे आप मेरे भाई हैं, सबसे ज्यादा सेफ आप इसी देश में हैं, और किस देश में सेफ है?
हमें पाकिस्तान से क्या लेना देना, आप पाकिस्तान का कंपेरिजन हमसे मत कीजिए, आप पाकिस्तान की बात ही मत हमसे कीजिए।
अरे मुझे आइडियोलॉजी, मुझे आइडियोलॉजी से लेना देना है।
पाकिस्तान भाड़ में गया, हमें कोई पाकिस्तान से लेना देना नहीं है, हम अपने देश की बात कर रहे हैं।
अरे मुझे आइडियोलॉजी से लेना देना है। आपकी जो आइडियोलॉजी है उस आइडियोलॉजी के बारे में बात कर रहे हैं। सुन लीजिए, सुन लीजिए। दूसरी बात मैं ये बताना चाहता हूं,
क्या पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान हमको पसंद होता तो हम यहां नहीं रहते, हम पाकिस्तान चले जाते।
अरे और तो फिर तो, तो फिर आप क्यों कह रहे हैं कि हिंदू, तो फिर आप क्यों कह रहे हैं कि हिंदुस्तान अच्छा नहीं है?
हमारे बुजुर्गों ने पाकिस्तान मुर्दाबाद बोला और हिंदुस्तान जिंदाबाद बोला है।
तो फिर आप क्यों कह रहे हैं कि हिंदुस्तान में आप सेफ नहीं? अरे हिंदुस्तान सबसे ज्यादा सेफ कंट्री है, ऊपर से हिंदुस्तान को गाली भी दे रहे हैं।
हम कहा हिंदुस्तान अच्छा है, आप लोग अच्छे नहीं है।
दूसरी बात में ये, अरे सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, बैठिए, बैठिए, अच्छा बैठिए, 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 बहुत बहुत बढ़िया, वंदे मातरम भी बोलिए और बैठिए, ठीक है, बैठिए।
हिंदुस्तान बहुत अच्छा है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, लेकिन आप लोग अच्छे नहीं हैं। आपके हाथ में सत्ता है, वो लोग अच्छे नहीं है, इनकी नीयत सही नहीं है। ये इस देश के अंदर आज जो है कानून का
अरे ये बोलने इनका बताइए, ये खतरे
अब
मजाक उड़ा रहे हैं।
में है,
abu aazmi,
पद्मावती फ़िल्म
ये ये खतरे में है, ये
abu aazmi सुन भी लीजिए तीस सेकेंड,
पद्मावती फ़िल्म में
खत, ये खतरे में नजर
लेकिन संबित
इतना बड़ा
आ रहे हैं।
संबित आपके विनय
नुकसान हुआ, किसको
सुबह से
कटियार पाकिस्तान
गिरफ़्तार किया आपने,
शाम तक
से जोड़ देते हैं
कितने जेल में गए अब तक?
चिल्ला चिल्ला कर बोलेंगे ये खतरे में है।
तब भी अफसोस होता है ना। sambit patra जब विनय कटियार पाकिस्तान से पूरी वारदात को जोड़ देते हैं अफसोस तब भी होता है, अफसोस की बात है वो, उसको भी कंडेम करिए आप।
बस इनके देखिए, देखिए अफसोस की बात, देखिए मैं तो चंदन के पिता को मानता हूं। चंदन जी के, चंदन के पिताजी ने कहा कि मेरे बेटे को इसलिए मार दिया गया क्योंकि उसने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे नहीं लगाए।
ओके
अब बताएं आप, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाएंगे? मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया में इन्होंने कहा, इन्होंने कहा कि ये हमारा अधिकार
सुधीर भदौरिया जवाब, सुधीर भदौरिया, सुधीर भदौरिया,
इस देश में कोई भी मुसलमान पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगा ही नहीं सकता है।
है। और, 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 और सुन, और सुन, अरे पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाएंगे, इतने बुरे दिन आ गए हैं
जो लगा रहे होंगे मुसलमान
सुधीर भदौरिया जवाब,
हमारे।
के नाम पर आरएसएस
अरे भैया
सुधीर भदौरिया what
वाले हैं,
आप, आपने ही,
Sambit Patra said,
उनका
आपने ही
respond to Sambit Patra.
ब्लड चेक करो, वो
Hold on Abu Azmi,
उकसाया है,
मुसलमान हो ही नहीं सकते।
Abu Azmi
आपने ही अपने
वो
hold on, Sudhir
इलाके में उकसाया है इस
आरएसएस का मुखौटा
Bhadauria your turn,
प्रकार
है, वो
Sudhir
के नारों को लगाने
आरएसएस के लोग
Bhadauria your turn, respond to Sambit
के लिए, और
अपना भेष बदल
Patra.
यह बहुत निंदनीय है।
कर आएंगे और पाकिस्तान मुर्दा
Sudhir Bhadauria, Bhadauria
चंदन
जिंदाबाद
साहब on
के पिताजी कुछ कह रहे
बोलेंगे।
screen, nobody else.
हैं तो झूठ कह रहे हैं क्या?
मुसलमान कभी बोल ही नहीं सकता है।
Mister Bhadauria on screen, Mister Bhadauria respond to Sambit Patra, 40 seconds, hold on Sambit.
चंदन के पिताजी झूठ कह रहे हैं क्या? नहीं, चंदन के पिताजी झूठ कह रहे हैं क्या?
Okay
नहीं, चंदन के पिताजी झूठ कह रहे हैं क्या?
बताइए सुधीर भदौरिया,
चंदन के पिताजी पर विश्वास नहीं है आपको?
बताइए सुधीर भदौरिया,
और सुधीन्द्र जी तो पहले से ही हरी हरी लाइट लगा के बैठे हुए हैं पीछे में।
देखिए, मैंने पहले दिन ही कहा था, जिस दिन देखिए जिस दिन ये पहले ही घटना घटी थी उसी दिन हमने इसकी निंदा भी की थी और हमने कहा था कि जो भी दोषी हों, चाहे दुकान जलाने वाले हों, चाहे चंदन की हत्या करने वाले हों, सब लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। जिसकी आंख गई उन, उनके जो दोषी लोग हैं उनकी भी सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
तभी तो 18 गिरफ्तारियां हुई हैं।
पर ये ऐसे नहीं होगा बहस के अंदर कि इनके विधायक, भारतीय जनता पार्टी के विधायक बैठ के वहीं पर एटा जिले के नाच गाना देखें, वहां पर आग लगवाएं और वहीं पर नाच गाना देखें और फिर कह दें कि वो तो वहां बहुत सर्दी हो रही थी इसलिए आग
नहीं आप,
आग लगवाएं,
लग गई। यही भारतीय जनता पार्टी का दोहरा चरित्र है जो पूरे देश के लोग जानते हैं।
आग लगवाएं।
नहीं आप क्या कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी आग लगवा रही है?
और वो कह रहे थे उनके विधायक कि अरे वहां पर तो जो है लोग ठंड में, ठंड में आग लगी हुई।
ये बड़ी बात बोल दी आपने, ये बड़ी बात बोल दी आपने कि भारतीय जनता पार्टी वहां आग लगवा रही है। आपके पास क्या तथ्य है?
ये भारतीय जनता पार्टी के देखिए देश के मीडिया के लोगों ने,
ब्रेक के बाद उनको आप पटल पे रखिए। क्या तथ्य है आपके पास कि बीजेपी आग लगवा रही है? वो तथ्य अगर नहीं है तो अपनी बात को वापस लीजिएगा सर। ऐसे ही आप कहीं हवा में फायर नहीं कर सकते इस डिबेट के अंदर, ये आर पार है, कुछ और नहीं है। मैं ब्रेक ले रहा हूं, वापस आ रहा हूं। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं इस समय आर पार। और ब्रेक से पहले सुधीर भदौरिया ने एक बड़ी बात बोली, बीजेपी के विधायक के बारे में बोली। मैं चाहता हूं sambit patra इसका दो टूक जवाब दे, जो उनके पास जवाब है 30 सेकंड के अंदर। सैयद रिजवान, मैं आपकी बात आऊंगा, होल्ड ऑन। sambit patra, सुधीर भदौरिया की बात का जवाब क्या है?
देखिए, बहुत तकलीफ की बात है। जिस प्रकार सुधीन्द्र भदौरिया जी ने कहा कि बीजेपी खुद आग लगाती है, आज इस प्रकार के इरेस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट सुधीन्द्र जैसे सीनियर, सुधीन्द्र भदौरिया जैसे सीनियर लीडर को बिल्कुल
मैंने आप
बिल्कुल बहुत सही बात
नहीं देना चाहिए।
पहले बताइए बीजेपी के
है, एकदम सही बात है।
आ, ए, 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 एक सेकंड, अरे सुन तो लीजिए, चिल्लाना बंद करिए, सुन
विधायक वहाँ क्या कर रहे थे? वहाँ पर जो नाच गाना चल रहा था उसको उत्तर दीजिए ना। वहाँ पर आग
नाच गाने पे गौर debate होगी, पॉइंट पर
लीजिए, सुन लीजिए,
लगी हुई है और
आइए आप।
सुन लीजिए, चिल्लाना
वो वहाँ पर नाच
आपने आपने
बंद करिए,
गाना देख रहे हैं।
एक बड़ा इल्जाम लगाया,
चिल्लाना बंद करिए, चिल्लाना,
अरे इसका उत्तर दीजिए,
आपके पास प्रूफ है तो सामने रखिए
अरे बाप रे, गला
क्या ये
अभी।
नस फट जाएगा,
इतना
चलाओ पार्टी है
शांति
शर्मनाक और
बीजेपी।
शांति, बैठ जाइए, बैठ
निंदनीय नहीं है?
नहीं,
जाइए, बैठ जाइए, बैठ जाइए, चिल्लाइए
अरे भाई आप
बिना तथ्यों के,
मत,
बताइए ना, इसका
बिना
आराम से।
उत्तर दीजिए।
तथ्यों के हम बात कर रहे थे,
अरे यहाँ, यहाँ दंगा मत
पूरे देश ने देखा,
गैर मुसलमान ने मारा,
करिए, यहाँ दंगा मत, बैठिए, बैठिए, दंगा मत करिए,
पूरे देश के मीडिया ने दिखाया, इसका उत्तर
दंगा करा दिया, आग
दंगा, दंगा मत करिए,
दीजिए।
जला दी।
दंगा मत करिए, यहाँ दंगा मत करिए, बैठ जाइए, बैठ जाइए, दंगा मत करिए, बैठिए, बैठिए, मैं उत्तर दे रहा हूं, दंगा मत करिए, ये दंगा मत करिए।
अरे उत्तर तो दीजिए, कोई आप पर उत्तर है ना, इधर उधर की लन, इधर उधर की बातें मत बहकाइए। अब आपके पास उत्तर नहीं है, आपने वहां के विधायकों के बारे में आज तक स्पष्टीकरण नहीं दिया है।
अरे नस फट जाएगी साहब, बैठिए, पहले मुझे बोलने दीजिए, मुझे बोलने दीजिए, चिल्लाइए मत। अरे बुजुर्ग है साहब, क्यों चिल्लाते हैं, क्यों चिल्लाते हैं, बैठिए, बैठिए, मैं मुझे बोलने दीजिए।
नहीं, आप पहले उसका स्पष्टीकरण दीजिए। आपके विधायकों ने ये क्या किया, आप उसका उत्तर न देके इधर उधर की बातें कर रहे हैं।
कैसे बोलूंगा, आप चिल्लाना बंद करेंगे तभी तो बोलूंगा। आप चिल्लाना बंद करेंगे भैया, क्या है राजनीति की हालत देखिए, इतने इतने बुजुर्ग हो गए हैं, चिल्लाना बंद नहीं
सब जान रहा है, देश देशवासी जान रहे हैं। sambit patra जी
भदौरिया साहब,
कर रहे हैं।
आपके इस,
बाबूजी चिल्लाना तो
अब आपने इतना बड़ा
इस तरह के
बंद करिए,
सवाल खड़ा कर दिया, तीस सेकंड जवाब भी सुन
तरीके को देशवासी
बाबूजी चिल्लाना बंद
लीजिए। भदौरिया साहब, not fair
पहचान गए हैं।
करिए, बाबूजी चिल्लाना बंद करिए, बंद करिए, चलिए सुन लीजिए।
mister Bhadauria. Okay, तीस सेकंड, तीस सेकंड sambit patra, गिन के तीस सेकंड।
देखिए, मैं आपको एक बड़ी बात बताता हूं अमीश जी, इस देश की हालत धर्मनिरपेक्षता में हुआ है।
पर इनसे जवाब लीजिए कि क्या विधायक क्या कर रहे थे वहां पर, इनसे
सुनिए, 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 आप
अरे वही तो दे रहे हैं,
इसका
शांत से सुनिए,
जवाब दे रहे तो दीजिए।
उत्तर लीजिए।
मैं
ये बात नहीं, बात हो रही है रामायण की और ये बात कर रहे हैं गीता की।
आप सुन तो लीजिए, ये नॉन स्टॉप क्या चिल्लाते रहते हैं।
नहीं, बात होगी रामायण की, बात करेंगे गीता की।
ये सीनियर पॉलिटिशियन है, ये तो बच्चों से भी गए गुजरे नजर आते हैं, ये अपरिपक्व है, ये इनको सीनियर पॉलिटिशियन कौन बोलता है?
नहीं नहीं, आप उत्तर दीजिए, आपके विधायक क्या कर रहे थे वहां पर जब वहां पर आग लगी हुई है, आपके विधायक क्या कर रहे थे, इसका उत्तर दीजिए।
अरे आप सीनियर पॉलिटिशियन हो हैं, इस प्रकार का बिहेव मत
होल्ड ऑन सर,
भाई आप ये मुझे
करिए, बैठ जाइए, बैठिए,
देखिए पूरा टाइम जाया हो जाएगा, पब्लिक को कुछ भी नहीं समझ में आएगा।
बताइए, ये ऐसे नहीं चलेगा। ये देखिए, बहकावे में अब देश की जनता आने वाली
मेरा निवेदन है आपसे भदौरिया साहब, भदौरिया
आप इनके आवाज को
नहीं है।
साहब अब आपका ऑडियो डाउन है।
कम करिए, आप इनको आवा, इनके आवाज को कम करिए, बोलने दीजिए।
sambit patra तीस सेकंड, तीस, तीस सेकंड, मेक योर पॉइंट।
हाँ देखिए, मैं एक बड़ी बात बोलने वाला हूं। इस देश में धर्मनिरपेक्षता की हालत यह है कि सब कुछ यहां डिजाइंड है। ये जो सुधीन्द्र भदौरिया जी बैठे हुए हैं हरा हरा रंग करके, यहां पर अगर आपका कैमरामैन ब्लू रंग का राइट भी लेके गया होगा या लाल रंग के भी गया होगा तो उन्होंने बोला होगा बिल्कुल नहीं, मुझे एक संदेश भेजना है, इसे हरा रंग करो। इस प्रकार एक अनुराग भदौरिया है जो केवल हरे रंग
नहीं
राम और बगल में छुरी, आपके मुंह में राम और
का कुर्ता पहन के आते हैं। इतने मूर्ख हम लोग नहीं हैं।
आपको मुसलमानों से
बगल में छुरी लेके बैठे हुए
ये लोग,
बहुत नफरत है,
हैं। आप मुंह में राम और
ये लोग, ये, ये लोग
हरा
बगल में छुरी लेके
ठीक
रंग मुसलमानों
देश
है,
का नहीं
बैठे हुए हैं।
को
मुंह में राम
है, लेकिन आपने
धर्मनिरपेक्षता के
और बगल में छुरी
उसको हरा रंग बना दिया।
नाम पे
लेके बैठे हुए हैं
नहीं
ये लोग जो
क्या आप?
मुझे लगता
संदेश भेजने की कोशिश करते हैं
आप हर चीज में सिर्फ पोलराइज करना
हरे रंग और धर्म
अरे
चाहते हैं,
वोट बैंक की
मुंह में
को दूर रखना चाहिए।
राजनीति।
जनता को मैसेज देना
राम बगल में छुरी लेके बैठे
अरे सुन, ये देखिए,
चाहते हो हिंदू मुस्लिम का।
हुए हैं।
देखिए, देखिए, अरे
ठीक है, अब मैं अबू
इस देश को
शांति से सुन तो
आजमी के पास जाता हूं।
बर्बादी की तरफ
लीजिए, मैं
नहीं नहीं, रुकिए रुकिए
मत ले जाइए
आपको
रुकिए अबू आजमी
बीजेपी के लोगों।
बिल्कुल सही बात बता रहा हूं।
जी, जी, अबू आजमी, अबू आजमी, Abu Azmi, make your point.
ये खाली ये, ये देश को वोट बैंक के नाम पर
Abu Azmi,
नहीं, मुंह में राम बगल में
हिंदुओं को टेकन।
Abu Azmi Audios down.
फॉर ग्रांटेड लिया
Abu
मुंह
हुआ है,
Azmi, your response.
में राम बगल में
टेकन फॉर
भदौरिया
छुरी, sambit
ग्रांटेड।
साहब, ये तरीका बिल्कुल जायज नहीं है।
patra जान गए हैं देशवासी आपको।
abu aazmi रिस्पॉन्ड।
अरे आपका तो हर जगह छुरी ही छुरी है, छुरी ही छुरी,
मुंह में राम बगल में छुरी
abu aazmi,
पूरी हाथी छुरी है।
इनकी सब लोग पहचानते हैं।
देखिए देखिए देखिए, मैं,
नहीं, मुंह में राम बगल में छुरी।
abu aazmi, आखिर से लेके अंत तक कैसे निष्कर्ष पे पहुंचे गैर मुसलमान था?
मैं, मैं इन लोगों की राजनीति पर रोक लगवाना चाहता हूं।
निष्कर्ष बता दीजिए। कौन सी एफबीआई, कौन सी सीबीआई, सीआईडी आपकी, आपकी पार्टी के पास है जिसको पता लग गया गैर मुसलमान था?
मेरा एक ही कहना है भाइयों, मैं, मुझे सिर्फ आप 20 सेकंड दीजिए।
20 सेकंड में क्या आप तो वही याकूब मेमन को सपोर्ट कर दीजिए, बस आईएएस आईएएस को लीगल
सुनिए सुनिए, मुझे आप 20 सेकंड दीजिए, मैं
आप 30 सेकंड
एड दे दीजिए
एक ही बात कहना
लीजिए, सवाल का जवाब
और
चाहता हूं देश की जनता से।
दीजिएगा। लेकिन Sambit Patra hold on, Sambit hold on please.
चंदन के खिलाफ बोल दीजिए। नहीं नहीं, ये, ये आप बताइए, ये तो याकूब मेमन का समर्थन करते हैं, आईएएस आईएएस को लीगल एड देते हैं, और तो चंदन, chandan gupta को गुंडा कहते हैं, chandan gupta को गुंडा कहते हैं।
नहीं तो आप एक काम करिए ना कि मुसलमानों के घर में हथियार लेके घुस जाइए, भगवा, भगवा झंडा ले लीजिए और जाकर उनके हलक में हाथ डाल के कहिए कि तुमको जो है हिंदुस्तान में रहना है तो वंदे मातरम कहना है।
ये 20 सेकंड में क्या करेंगे? ये बीस, ये 20 सेकंड में और, ये 20 सेकंड में और भड़काने वाले बयान देंगे।
आप जाके पाकिस्तान मुर्दाबाद मुसलमानों के एरिया में लड़ाइए और कहिए कि मुसलमान आपको थाली में सजा कर फूल देगा।
अरे आप बोल दीजिए ना पाकिस्तान मुर्दाबाद।
ये कोई तरीका है क्या आपका?
आप अरे, अरे बताइए, पाकिस्तान मुर्दाबाद बोलने में इतनी परेशानी क्यों है आपको?
आप मुसलमान क्या इस देश में पाकिस्तान की जिंदाबाद करता है क्या? आप बिल्कुल कानून में कहीं नहीं
आप गोली मार देंगे
देखिए abu aazmi, धमकी
लिखा हुआ है कि इस
पाकि, अरे आप
भरे अंदाज में नहीं कहना चाहिए आपको भी।
देश में रहना है तो आपको वंदे मातरम पढ़ना है।
पाकिस्तान मुर्दाबाद पे गोली मार देंगे?
पढ़ना जिसको पढ़ेगा, जिसको नहीं, नहीं
आप
ओके
पढ़ना पढ़ना।
पाकिस्तान मुर्दाबाद पे गोली मार
बंद
ओके, आखिरी दौर है,
देंगे?
कीजिए ये सब चीजें लोगों के बीच
होल्ड ऑन।
आप
जाकर के।
सैयद रिजवान, सैयद रिजवान, सैयद रिजवान, क्या ये धमकी भरा अंदाज जायज है?
गोली मार देंगे?
पाकिस्तान तो आपके लोगों के करीब में है, नरेंद्र मोदी का
अमित जी, अमीश भाई,
सैयद रिजवान,
टांका भिड़ा हुआ है नवाज शरीफ से, बिना बुलाए बिना बताए चले जाते हैं नवाज नवाज शरीफ से मिलने के लिए शादी में।
अमीश भाई, मैं अपनी कौम के नेताओं से, अबू भाई एक मिनट, अबू भाई, मैं अपनी कौम के नेताओं से और मौलानाओं से ये हाथ जोड़ के विनती करता हूं, हाथ जोड़ के, कि ये बातें टीवी पे करनी बंद करें कि क्या नारा लगाया था, भगवा लेके गए थे, हमारे इलाके में गए थे।
आज तक देश के किसी प्रधानमंत्री ने किसी शपथ में नहीं बुलाया यहां पर।
ऐसी बातों से आपसी रंजिश बढ़ती है, कम नहीं होती।
क्यों नहीं बंद, क्यों बंद करें? बिल्कुल नहीं बंद करेंगे।
और आने वाले 15 अगस्त को, आने वाले 15 अगस्त को मैं और मेरे साथ बहुत सारे मुसलमान मेरे दरवाजे के सामने तिरंगा यात्रा का स्वागत करेंगे।
मैं, आप मुझे आकर मजबूर नहीं कर सकते कि मुझे क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है। यह देश कानून से चलेगा। अगर इस देश में मना है, ये इस देश में कहीं नहीं कहा गया कि आपको ये पढ़ना जरूरी है और ये पढ़ना जरूरी नहीं है। आप जैसे लोग जो तलवे चाट करके मुसलमान के नाम पर बैठे हुए हैं ना,
वंदे मातरम, भारत माता की जय के नारे लगेंगे।
ठीक है,
मैं
वो जरा बंद बोलो
ठीक है sir, sir
पूरी तिरंगा यात्रा
बोली उनकी।
both of you okay.
को अपने पास से चाय नाश्ता करवाऊंगा और उसके
मौलाना साहब, मैं अब, अब बिल्कुल एंड पॉइंट पर आता हूं।
तुम करो ना
abu aazmi hold on,
बाद उनको
अपनी,
Syed Rizwan hold
विदा करूंगा।
अपनी मां को, अपनी बीवी को तुम।
on, बिल्कुल 20 सेकंड में आपका पॉइंट क्या है? क्या आपको लगता है गैर मुसलमान बात बोलनी चाहिए थी, वो जायज है ना जायज है? 20 सेकंड आखिरी दौर है।
देखिए, देखिए, हिंदुस्तान हिंदू नहीं मरा है, हिंदुस्तान का बेटा मरा है। एक मुसलमान की आंख नहीं फूटी है, हिंदुस्तान के बेटे की आंख फूटी है। chandan gupta की मौत से लेकर अब तक जो कुछ भी हुआ बहुत गलत हुआ, इसकी जांच होनी चाहिए।
ओके, शुक्रिया आपका इस डिबेट पे पार्ट लेने के लिए, अपनी राय देने के लिए। मैं फिलहाल इस डिबेट को यही वाइंड अप करता हूं। बहुत अच्छी बात बोली, हत्या को धर्म से नहीं जोड़ना चाहिए और ना आरोपी को धर्म से जोड़ना चाहिए, लेकिन समाजवादी पार्टी ने अफसोस इसको गैर मुसलमान का नाम दे ही दिया। तो फिलहाल आर पार में इतना ही। आपने आर पार को देखा, अपना रिएक्शन दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फिलहाल इतना ही, नमस्कार। और अब वक्त है अगले प्रोग्राम का, चलते हैं सुमित के पास।